दोस्तों, नेतृत्व या लीडरशिप किसे नहीं भाता। हर कोई चाहता है कि उसे नेतृत्व का अवसर मिले और इस अवसर की तलाश में सदा प्रतीक्षित रहता है। यहाँ तक कि नेतृत्व क्षमता कभी उसका अधिकार होता है तो कभी कर्तव्य भी बन जाता है। लेकिन अधिकांश लोग जानकारी के अभाव में न अपने अधिकार को पहचान पाते हैं, न अपने कर्तव्य को निभा पाते हैं। यहाँ तक कि वह नेतृत्व के अवसर को खो बैठते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बिहार के प्राथमिक और मध्य विद्यालय में प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक के पद पर दिए जाने वाले प्रभार के वरीयता की। आज की इस वीडियो में हम बतलाएंगे कि प्राथमिक विद्यालय और मध्य विद्यालय में अगर प्रधानाध्यापक तो किन शिक्षकों को प्रभार मिलेगा, कौन शिक्षक वरीयता के क्रम में प्रथम होंगे, यानी क्या है प्रधानाध्यापक प्रभार के वरीयता के नियम। जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो और ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए हमारे YouTube channel teacher Rahmat को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, काफी पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था शिक्षकों के वरीयता के नियम। आपको बतलाया था कि कौन से शिक्षक अपने सहकर्मियों से सीनियर होते हैं। उसमें हमने वरीयता के बहुत सारे नियम बतलाए थे, साथ ही साथ आपको साक्ष्य भी उपलब्ध कराया था। आज के इस वीडियो में भी हम प्रभारी के वरीयता के नियम साक्ष्य के आधार पर ही बतलाएंगे। बिहार सरकार शिक्षा विभाग के प्राथमिक शिक्षा निदेशक का यह लेटर है, जिसमें प्रधान शिक्षक और प्रधान अध्यापक के प्रभार का वरीयता बतलाया गया है। सबसे पहले मैं आपको ये बतला दूं, चाहे प्राथमिक विद्यालय के प्रधान शिक्षक के प्रभार का मामला हो, चाहे मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक के पद के प्रभार का, सब में वरीयता देखा जाता है। प्रभार के वरीयता का जो पहला रूल है वो है वेतनमान। आपको मालूम होगा कि एक ही विद्यालय में एक से अधिक वेतनमान के शिक्षक कार्यरत होते हैं। वैसे शिक्षक की नियुक्ति अलग-अलग समय में अलग-अलग वेतनमान पर की जाती है। सामान्यतः बिहार के विद्यालय में दो वेतनमान के शिक्षक कार्यरत हैं। पहला है जिला संवर्ग के शिक्षक, इनका वेतनमान तिरानवे सौ पे स्केल कहलाता है। वहीं दूसरे वेतनमान वाले शिक्षक नियोजित शिक्षक कहलाते हैं, इनका वेतनमान बावन सौ पे स्केल है। अगर विद्यालय में जिला संवर्ग के शिक्षक हैं, पूर्ण वेतनमान वाले शिक्षक हैं, तो सबसे पहले उन्हें वरीयता मिलेगा, वे प्रभार बनेंगे। उसके बाद ही नियोजित शिक्षकों को अवसर दिया जाएगा। अगर विद्यालय में एक से अधिक वेतनमान के जिला संवर्ग के शिक्षक हैं तो शिक्षकों के वरीयता का क्रम देखा जाएगा। जो शिक्षक वरीय होंगे उन्हें प्रभार सौंपा जाएगा। यानी प्रभारी वरीयता का जो पहला रूल था वो था वेतनमान। प्रभारी वरीयता का दूसरा रूल है शिक्षकों का ग्रेड। स्नातक ग्रेड के शिक्षक बेसिक ग्रेड के शिक्षक से वरीय होते हैं। यानी अगर विद्यालय में स्नातक ग्रेड और बेसिक ग्रेड दोनों शिक्षक मौजूद है तो स्नातक ग्रेड के शिक्षक को विद्यालय का प्रभार सौंपा जाएगा। अगर स्नातक ग्रेड के शिक्षकों की संख्या एक से अधिक है तो शिक्षकों के वरीयता का नियम देखा जाएगा। जो शिक्षक वरीय होंगे उन्हें प्रभार सौंपा जाएगा। शिक्षकों के वरीयता से नियम से संबंधित एक वीडियो मैंने बनाया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। इस वीडियो में आगे हम कुछ प्रमुख बातें आपको बतला देंगे ताकि यह लेटर आप आसानी से समझ सकें। अगला जो इम्पोर्टेंट टर्म है वो है सेवा अवधि। जो शिक्षक लंबी सेवा का अनुभव रखते हैं वे नवनियुक्त शिक्षकों से वरीय होते हैं। सेवा अवधि की गणना योगदान तिथि से की जाती है। अगर शिक्षक अप्रशिक्षित हैं तो वे अधिक सेवा अवधि रखकर भी कम सेवा अवधि वाले प्रशिक्षित शिक्षकों से वरीय होते हैं। प्रशिक्षित शिक्षकों को विद्यालय का प्रभार सौंपा जाता है। अगला इंपोर्टेंट टर्म है जन्म तिथि। अगर विद्यालय में दो शिक्षक ऐसे हैं जिसका वेतनमान भी सेम है, जिनका ग्रेड भी सेम है, जिनकी योगदान तिथि भी सेम है, तो ऐसी स्थिति में शिक्षकों की आयु देखी जाती है। अधिक आयु वाले शिक्षक वरीय होते हैं, कम आयु वाले शिक्षक को वरीयता क्रम में जूनियर माना जाता है। यानी विद्यालय के प्रधानाध्यापक का प्रभार अधिक आयु वाले शिक्षक को सौंपा जाएगा। दोस्तों, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि दो शिक्षक सेम डेट ऑफ बर्थ वाले होते हैं, यानी उनकी आयु भी समान होती है। ऐसी स्थिति में शिक्षा विभाग ने जो वरीयता का नियम बनाया है वो काफी इंटरेस्टिंग है। आपको लग रहा होगा कि ऐसी घटनाएं शायद नहीं होती होगी, लेकिन हम आपको प्रूफ दिखलाएंगे। ऐसे भी अवसर आए हैं जिनमें नियम के अनुकूल योग्य शिक्षकों को वरीयता मिली है और प्रभार सौंपा गया है। अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये मधेपुरा का न्यूज है। यहाँ सरकारी विद्यालय में प्रधान अध्यापक बनने के लिए शिक्षक को अवसर दिया गया था उसके नाम के आधार पर। यानी अगर डेट ऑफ बर्थ भी सेम है तो अंग्रेजी अल्फाबेट के अनुसार शिक्षकों के वरीयता का क्रम निर्धारित किया जाएगा। इसमें भी नियम है कि नाम का पहला अल्फ़ाबेट वरीयता को निर्धारित करता है और नाम में भी नाम के पहले लगाए जाने वाले टाइटल काउंट नहीं किए जाते हैं। कहने का अर्थ ये हुआ कि अगर दो शिक्षक समान ग्रेड के हैं, योगदान तिथि सेम है, डेट ऑफ बर्थ सेम है, तो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के हिसाब से उसके वरीयता का क्रम निर्धारित होगा और वरीय शिक्षक को ही प्रभार सौंपा जाएगा। दोस्तों, इस तरह के नियमावली बनाने की आवश्यकता शिक्षा विभाग को तब पड़ी जब विभिन्न स्रोतों से उन्हें शिकायत मिली कि राज्य के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में प्रधान शिक्षक प्रधान अध्यापक के पद का प्रभार दिए जाने के संबंध में अलग-अलग मापदंड अपनाए जा रहे हैं। प्रभार के बिंदुओं पर प्रत्येक स्तर पर स्पष्टता नहीं होने के कारण मनमाने ढंग से विद्यालय के प्रभारी बनाए जाने के कारण कई प्रकार के विवाद उत्पन्न हो रहे हैं, जिसका प्रतिकूल प्रभाव विद्यालय के विकास, मध्याह्न भोजन योजना के संचालन और पठन पाठन पर पड़ रहा था। शिक्षा विभाग ने इन्हीं सभी वादों को इस नियमावली के बाद समाप्त कर दिया और प्रधानाध्यापक प्रधान शिक्षक के पद का प्रभार योग्य व्यक्ति को ही मिला जाने लगा। दोस्तों, अगर आप भी बिहार के एक शिक्षक हैं तो यह जानना आपको काफी जरूरी है ताकि आपको सही समय पर आपका अधिकार मिल सके, साथ ही साथ आप अपने कर्तव्य को पहचान सके। दोस्तों, यह वीडियो आपको एक अवसर देता है अपने नेतृत्व अधिकार को पहचानने का। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलेंगे एक बड़ी ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ।